अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ मैथ में जो हमें ये long and short chapter number two है जो हम पढ़ रहे हैं, तो इसमें हमें क्या करना है, measurement of some objects things, जैसे नेल होगा या पेंसिल होगा, लीफ, ब्रश वगैरह, इन चीज़ों का हमें मेजरमेंट करना है। लेकिन हमें यहाँ पर मैथ पर एक एक्सरसाइज है, draw line segments of the following lengths. Length हमें दी गई है यहाँ पर, जैसे ए पार्ट में हमें तीन सेंटीमीटर, बी पार्ट में छः सेंटीमीटर, सी पार्ट में ए एट आठ सेंटीमीटर या एट सेंटीमीटर, इसी तरह डी पार्ट में फाइव सेंटीमीटर। ये जो हमें अलग अलग दी गई हैं, तो इनके लिए हमें लाइन सेगमेंट्स खींचनी है। तो यहाँ पर मैंने लाइन सेगमेंट्स खींचे हैं। तो पहले ए पार्ट के लिए ए पार्ट हमें तीन सेंटीमीटर लाइन लगानी है, लाइन सेगमेंट। तो ये मैंने, आप स्केल भी ले सकते हैं, स्केल पर आप इसको मेजर कर सकते हैं। ये है थ्री सेंटीमीटर लाइन, यानी ज़ीरो से हमें काउंट करना है, ज़ीरो से थ्री तक लेना है, तो ये तीन सेंटीमीटर लाइन है। इसके नीचे हम लिखेंगे ये तीन सेंटीमीटर लाइन है। इसी तरह ये ये है सिक्स सेंटीमीटर, तो सिक्स तक ये लाइन जाती है, तो हमें ये सिक्स सेंटीमीटर लाइन है। इस तरह जो ये लाइन है मैंने डाली है, यह हमें एट सेंटीमीटर डालनी थी, तो यहाँ तक है ये एट सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर। अच्छा, एट सेंटीमीटर के बाद हमें फाइव सेंटीमीटर लाइन डालनी थी। टी पार्ट पर हमें ये है फाइव सेंटीमीटर जो लाइन मैंने डाल दी है, यहाँ ज़ीरो से फाइव तक मैंने लाइन डाल दी है, सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर। इसी तरह हमें ई पार्ट पर है ten centimetre line, line segment ten centimetre. ये आप देख सकते हैं, मैंने स्केल से इसको मेजरमेंट किया है, यहाँ तक टेन आता है, तो टेन तक ये लाइन सेगमेंट मैंने ड्रा की है। तो इसके नीचे अब मैं टेन सेंटीमीटर लिख दूँगा। इस तरह एफ़ पार्ट है, यहाँ पर हमें एफ़ पार्ट सेवन सेंटीमीटर डालनी है तो मैंने भी यहाँ पर सेवन सेंटीमीटर एफ़ पार्ट के लिए लाइन सेगमेंट ड्रा की है। यहाँ तक है सेवन सेंटीमीटर, तो इसके नीचे मैं लिखूँगा सेवन सेंटीमीटर। इस तरह जी पार्ट के लिए नाइन सेंटीमीटर हमें डालना है, तो ये है जी पार्ट, ये है जी पार्ट, ये नाइन सेंटीमीटर बराबर लाइन सेगमेंट ड्रा की है नाइन सेंटीमीटर। इस तरह अगला है एच पार्ट टू सेंटीमीटर, ये मैंने टू सेंटीमीटर यहाँ पर ड्रा की है लाइन टू सेंटीमीटर, तो यहाँ पर इसको लिखेंगे टू सेंटीमीटर। इसी तरह आई पार्ट है फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये आपको यहाँ पर देखना होगा कि अगर यहाँ तक, अगर यहाँ तक फाइव है तो फाइव और सिक्स के जो दरमियान है वो फाइव पॉइंट फाइव, ये फाइव और सिक्स के दरमियान जो ये लाइन है ये पॉइंट फाइव तक ले जाती है। यहाँ बीच वाला जो निशान है यहाँ पर ये पॉइंट फाइव तक यहाँ तक लंबाई है इसकी, तो फाइव पॉइंट फाइव इसको हम यहाँ पर फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसी तरह सेवन पॉइंट फाइव है अगला, ये है सेवन और सेवन और half, half centimetre, half centimetre, seven and half centimetre ये है लाइन सेवन सेंटीमीटर और फिर सेवन और एट के दरमियान जो पॉइंट है वहाँ तक, तो इसको आएगा सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लंबाई। तो अब है टेन पॉइंट फाइव और सिक्स पॉइंट फाइव, ये है टेन पॉइंट फाइव, हमें यहाँ पर ये टेन पॉइंट फाइव ये आप देख सकते हैं, टेन यहाँ तक है टेन, ये, ये जो पॉइंट है ये हाफ फिर है, यानी एक सेंटीमीटर का हाफ निसफ, तो टेन पॉइंट फाइव बन जाएगा, टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इस तरह फिर लास्ट है एल, हमें सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर डाल, डालनी है लाइन सेगमेंट सिक्स पॉइंट फाइव, ये आप देख सकते हैं सिक्स पॉइंट फाइव है ये लाइन, यानी सिक्स और सिक्स के बाद हमें आधा सेंटीमीटर, जिसको हम पॉइंट फाइव कहते हैं, Six point five centimetre. तो ये जो हमें यहाँ पर एक्सरसाइज थी, ये जो हमें लेंथ दी गई थी तो इसके लिए हमें लाइन सेगमेंट्स अलग अलग डालनी थी। आ, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये ठीक तरह से समझ आया होगा। स्केल की मदद से आपको ये खुद भी करना आएगा। शुक्रिया।